हलो दोस्तों आज मैं आपको पिताऊंगा कि डाइबिटीज के मरीज जो हमारे क्लीनिक में आते हैं वो तीस साल से लगाकर साट सतर साल सभी वर्ग के मरीज हैं और जो हमारे युवा वर्ग है उसमें डाइबिटीज का प्रिवलेंस बहुत तेजी से बढ़ रहा है एक प्रेस्ट बहुत कामन होता है वो हमसे पूछते हैं कि साब मुझे डाइबिटीज क्यों हो गए तो मैं उनको जो उत्तर देता हूं वो आपके सामने में बता रहा हूं मैं उन्हें कहता हूं कि आज से 30 साल पहले 25 साल पहले कहीं भी कुछ काम हो तो सभी लोग पैदल जाते थे या साइकल से जाते थे अब आप देखिए यदि आपको मेरे क्लिनिक से 100 मीटर दूर भी जा करेंगे उतनी दूर भी आप एदल नहीं जा रहे हैं सो सबसे बड़ा कारण फीजिकल इनक्तिविटी फिर दूसरा कारण डाइट का है वो बहुत इंपोर्टेंट है डाइट के बारे में मैं उनको बताता हूं कि आप अपने पेरेंट से पूछे कि हम लोग जब छोटे थ करते थे कि होली आएगी तो अच्छा खाना कनेगा, दिवाली आएगी तो अच्छा खाना बनेगा उसी तरह से जो मुस्लिम कम्यूनीट में येइद का टाइम आता है या रोजा आते हैं तब उनकिया अच्छा पणते थे हर दिन हर समय होली है दिवाली है अब जब चाहों जब जैसा चाहों खा रहे हैं लोग, उसमें कोई रस्टिक्शन खाने में नहीं है, फिर एक तीसरा बहुत महत्पूर्ण बात डाइबिटीज के मारी जो को मैं कहता हूँ, वह है इस्ट्रेस, आज कल हर छोटी-छोटी चीजों में लोग इस्ट्रेस ले रहे हैं, मैं उनको एक्जाम्पल देता हूँ कि आज से 20-25 साल पहले जब भी हम हमारे घर से बाहर निकलते थे, तो एक बार पेरेंट्स को बूल दिया कि मैं महु में रहता था, मैं इंदौर जा रहा हूँ, तो जब वापस घर पहुंचते थे, तब पता लगता था कि हां मैं वापस आप घर से बाहर निकलेंगे और थोड़ी सी दूर भी नहीं चलेंगे कि फोन आएगा कहां तक महुंचे, फिर बस मिली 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 या नहीं मिली कित्ती देर में पहुंचे होगे और इसी तरह से आप किसी को फोन कॉल करते हैं तो एक बार में वह कॉल नहीं उठाता है, तो यह तीन चीजे हैं जो आज हमारे लोगों में भारतवरस में पर्टिकुलरली डाइबिटीज और ब्लड पेशर हार्ट की बिमारी बढ़ा रही है, छोटी छोटी बातों में तनाव, कसरत करना करना, फिजिकल इनेक्टिवीटी और खान पान में जो पहले था उसमें इतना आरी बिमारियां वो लोग पैदा कर रहे हैं, धन्यवाद।